चलिए लाइव हो जाइए, क्लास स्टार्ट किया जाए। थोड़ा सा आप लोगों का कमेंट हम तब तक देख लेते हैं। हम्म, राधे राधे आप सभी को। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ रहा है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। दिए गए विकल्पों में से पराजय एवं माला का एक समानार्थी शब्द क्या है? चलिए आंसर पे आइए। दिए गए विकल्पों में से पराजय एवं माला, पराजय है एवं माला है, इसके लिए एक समानार्थी शब्द क्या है जिससे माला भी बन जाए और जिससे पराजय भी बन जाए? तो आंसर आ गया बी, बहुत अच्छा। हाँ, हार से पराजय भी हो गया और माला भी हो गया, ठीक है। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे आइए। क्वेश्चन नंबर दो, हिमांशु, हिमांशु का पर्यायवाची, हिमांशु का पर्यायवाची क्या लगाएँगे? तो यहाँ आंसर आ रहा है ए, बहुत अच्छा, निशाकर, निशाकर होगा। हिमांशु का निशाकर, रकापति, सुधांशु या विधु भी कह सकते हैं, निशाकर, ठीक। क्वेश्चन नंबर तीन, इनमें से हाथी का समानार्थी शब्द कौन सा नहीं है? हाथी का समानार्थी हस्त है, करी है, दंती है और हस्ती है, कौन सा नहीं बनेगा?
तो यहाँ आंसर आ रहा है कि हस्त, बहुत अच्छा। हस्त नहीं बनेगा, हस्त से हाथ हो जाएगा, ठीक है। बाकी आ, करी होगा, दंती होगा और हस्ती होगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर फोर, हाथी का पर्यायवाची शब्द है। मृगेंद्र है, कुंजर है, तुरंग है, अही है। चलिए कमेंट करिए, अभी नहीं आ रहा है आंसर। हाँ ठीक, बहुत अच्छा, बी। तो बिल्कुल कुंजर जो है वो हाथी का पर्यायवाची है, ठीक है, कुंजर। बाकी सांप के भी थे। चलिए क्वेश्चन नंबर आ जाइए फाइव, फाइव आइए। हंस का पर्यायवाची है, कुरंग लगाएंगे, भुजंग लगाएंगे या मराल लगाएंगे या पंचबाण लगाएंगे हंस के लिए? हाँ बहुत अच्छा, मराल जो है वो हंस को कहा जाता है, ठीक है। भुजंग, भुजंग तो साफ हो जाएगा ना। चलिए मराल। इसके बाद आ जाइए छह नंबर पे। छह नंबर, अच्छा व्याख्या के साथ कर दिया जाए कि ऐसे ही किया जाए फास्ट? संडे को जो है मैराथन होगी लगभग 300 क्वेश्चन का, ठीक है, तो थोड़ा फास्ट करेंगे क्योंकि काफ़ी लंबी क्लास हो गई थी, तो उसको थोड़ा सा समय हम लोग को मेंटेन करना पड़ेगा। समय को थोड़ा क्या करना पड़ेगा, घटाना, यानी तेज़ी से थोड़ा फास्ट, है ना, जैसे लास्ट लास्ट में तो बहुत फास्ट हुआ था। चलिए छः नंबर का बताइए, हनुमान का पर्यायवाची, हनुमान के लिए क्या लगाएंगे? राम भक्त लगाएंगे, पवन सूत लगाएंगे, बजरंगबली लगाएंगे या कपीश्वर लगाएंगे? तो यहाँ सी आ रहा है, सॉरी पाँच, ये पीछे चल रही है क्या? छः का आना चाहिए। हाँ तो छः का राम भक्त, अच्छा नहीं पूछा है, ठीक है। राम भक्त मतलब हनुमान नहीं होता है, राम भक्त तो कोई हो सकता है, बाकी पवन सूत, बजरंगबली और कपीश्वर ये हनुमान का पर्यायवाची है। आज ये क्वेश्चन नंबर सात, सात नंबर पे आइए। कटी, हस्त, पाड़ी या फिर कर, हाथी का पर्यायवाची नहीं है, कौन सा बनेगा?
तो यहाँ आंसर आ रहा है A A A A A. D D नहीं होगा, कर मने तो हाथी होता ही है, ठीक है। कटी मने नहीं होगा, कटी जो है पर्यायवाची नहीं है हाथ, सॉरी हाथ का। और कर मने हाथ हो जाता है, पाड़ी मने हाथ होता है, हस्त मने हाथ होता है, कर मने हाथी भी हो जाता है, कटी नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। हाथी भी हो जाता है, कर मने हाथी, हाथ, ठीक है। कर मने जो होता है वो हाथी भी हो जाता है, हाथ भी होता है। यहाँ आंसर आ गया बी, बी आ गया। हिरण, हिरण्यगर्भ का पर्यायवाची शब्द है विष्णु, ब्रह्मा, महेश और गणेश। क्या लगाएंगे? हिरण्यगर्भ किसे कहा जाता है? बी ब्रह्मा को। चलिए ब्रह्मा को, बहुत अच्छा। नौ नंबर पे आइए। कौन सा शब्द हवा का पर्यायवाची नहीं है? हवा का पर्यायवाची नहीं है। कौन सा शब्द हवा का पर्यायवाची नहीं है? अनिल या अनल या मारुत या फिर पवन। तो यहाँ आंसर आ गया अनल, बहुत अच्छा। अनल मतलब होता है आग, ठीक है, तो ये नहीं होगा, बाकी हवा का हो गया। क्वेश्चन नंबर आ जाइए दस। हवा के लिए पर्यायवाची शब्द है। अच्छा ये रिपीट हो गया क्या? कोई बात नहीं, रिपीट भी होना चाहिए। दस, अच्छा वहां नहीं पूछा था, यहाँ है पूछा है। हाँ ये चीज है, हवा के लिए पर्यायवाची शब्द है पूछा है, ठीक है, तो यहाँ आंसर आएगा अनिल, ठीक, बहुत बढ़िया। ग्यारह नंबर पे आ जाइए। कौन सा शब्द हवा का पर्यायवाची नहीं है? अनिल, अनल, मारुत या फिर पवन।
अच्छा, इस बार जो है रिपीट कहा जा सकता है, ठीक है। हाँ, बहुत अच्छा है। यहाँ अनल, अनल मीन्स आग। चलिए बारह नंबर पे आइए। ये सब बार बार पूछे जाने वाले हैं। कौन सा शब्द हाथ का पर्यायवाची नहीं है? बार बार पूछे जाने वाले हैं, एक बार नहीं कई बार ये घूम फिर के यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कभी कभी सेम क्वेश्चन सेम विकल्प पूछ लिया जाता है, है ना। हाथ का पर्यायवाची नहीं है तो हम फिर कटी को लगाएंगे। कटी नहीं है ना, कटी मीन्स तो कमर होता है। चलिए यहाँ देखेंगे क्वेश्चन नंबर आ गया हमारा तेरह। शाखा मृग शब्द का पर्यायवाची है। शाखा का मृग, शाखा मृग मतलब शाखा का मृग, जो शाखा पे रहता है, बानर। बहुत अच्छा, बानर। चौदह नंबर पे आ जाइए। एक शब्द शंकर का पर्यायवाची नहीं है। शंकर का पर्यायवाची नहीं है। चलिए, तो यहाँ चौदह में कौन सा लगेगा? ए भी आ रहा है, D D D D B भी आ रहा है। गंगाधर, गंगा को धारण किए हैं, गंगाधर है। ललाटाक्ष भी है, त्रिलोचन भी है, शशधर नहीं है, ठीक है, शशधर चंद्रमा हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अब आज आगे आ जाइए। पंद्रह नंबर होगा ना, हाँ पंद्रह नंबर पे आ जाइए। असमर सॉरी असमानार्थिक, इसमें असमानार्थक शब्द ढूंढना है कि कौन सा होगा। स्वर होगा, आवाज होगा, श्रवण होगा, ध्वनि होगा। तो जो अलग है, स्वर, आवाज, श्रवण या ध्वनि। चलिए तो यहाँ आंसर आ गया श्रवण। हाँ, बाकी ये आवाज ही है, स्वर भी आवाज है, आवाज तो आवाज है, ध्वनि भी आवाज है, श्रवण जो है सुनना है, ठीक है, सुनना। सोलह नंबर पे आ जाइए। शशक का पर्यायवाची शब्द है। शशक, शशक किसका पर्यायवाची है? तो यहाँ आंसर आ रहा है खरगोश, बहुत बढ़िया, खरगोश। सत्रह नंबर पे आइए। शिव का कौन सा अर्थ नहीं है? शिव का कौन सा अर्थ नहीं है? तो यहाँ आंसर आ रहा है कि सी, बिल्कुल, चक्रपाणि जो है ये विष्णु हैं, शिव नहीं है, ठीक। अठारह नंबर पे आ जाइए। शिव का पर्यायवाची शब्द है शिवालय है, रुद्र है, रुद्राक्ष है, हरि है। कौन सा बनेगा? अठारह। हाँ, बहुत अच्छा, रुद्र शिव का पर्यायवाची है, शिव होते हैं। बाकी शिवालय तो विष्णु नहीं है, वो घर है शिव जी का, ठीक है। रुद्राक्ष वो जो है जिसकी माला बनती है, हरि जो है विष्णु है, ठीक है। उन्नीस नंबर पे आ जाइए। शशांक शब्द का पर्यायवाची है। शशांक, सूर्य, किरण, चंद्रमा, बादल, कौन सा बनेगा? चलिए यहाँ आंसर आ गया सी, चंद्रमा। शशांक शब्द जो है चंद्रमा का पर्यायवाची है। चलिए आइए उन्नीस नंबर, उन्नीस ही था ना, बीस नंबर आइए, बीस नंबर। शत्रु का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? आही, अरि, रिपु, बैरी, कौन सा इसमें कौन सा विकल्प होगा? हाँ ठीक, अही जो होता है, अही सांप का पर्यायवाची है, ठीक है, किसका है? सांप का। इक्कीस नंबर पे आ जाइए। षटपद का पर्यायवाची शब्द है। षटपद का पर्यायवाची शब्द है।
आंसर आ रहा है बी, बहुत अच्छा। सी, सी नहीं होगा, मकड़ी नहीं, षटपद जो है भ्रमर, भौरा, ठीक है, भ्रमर का पर्यायवाची है। चलिए आगे बढ़ जाइए, इक्कीस तेईस, इक्कीस के बाद बाईस। दिए गए विकल्पों में से सुधाकर किस शब्द का समानार्थी शब्द है? सुधाकर, ठीक, बहुत अच्छा। चांद, चांद का है। चलिए तेईस नंबर पे आइए। सरसिज शब्द का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? कौन सा लगेगा? हाँ, सरसिज नलिन होगा। नलिन किसका है? कमेंट करेंगे। नलिन किसे कहते हैं? क्वेश्चन नंबर चौबीस। गुलाब को, कमल को, या फिर लिली को, किसे कहेंगे? हाँ, बहुत अच्छा, कमल को। चौबीस का आइए। चौबीस, सरोवर, तड़ाग कहेंगे, सतदल कहेंगे, सर कहेंगे, जलाशय कहेंगे, कौन सा? अच्छा, नहीं बताना इसमें, नहीं बताना है, कौन सा होगा? बहुत अच्छा, सतदल। सतदल नहीं होगा, बाकी तड़ाग माने होता है, जलाशय तो लिखा ही है, सर भी लिखा है, तड़ाग जो है, तड़ाग एक शब्द को आप ध्यान से देख लीजिए क्योंकि विकल्प जो है आ जाएगा, कभी-कभी दिमाग काम नहीं करता है, तड़ाग होता है कि नहीं होता है, ठीक है, तड़ाग होता है जलाशय का। चलिए क्वेश्चन नंबर कौन सा है? पच्चीस। सुयस का पर्याय बताइए। सुयस, ठीक, बहुत अच्छा, सुकीर्ति। सुयस, सुकीर्ति, सु माने सुंदर होता है, ठीक है, जहां जिसके आगे सु लग गया समझिए सुंदर हो गया वो। छब्बीस नंबर पे आइए। सतर्कता शब्द का समानार्थी शब्द दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? सतर्कता, सार्थकता, उचित, समझदारी या मुस्तैदी, कौन सा लगाएंगे?
तो यहाँ आंसर आ रहा है कि सतर्कता माने समझदारी, और सतर्कता का आ रहा है डी मुस्तैदी। ठीक है, सार्थकता कोई नहीं कहा है, उचित भी कोई नहीं कहा है। तो यहाँ जो है सतर्कता का होगा मुस्तैदी। ठीक है, समझदारी नहीं, सतर्कता का होगा मुस्तैदी। तैनात एकदम बढ़िया से सतर्क रहना, मुस्तैद ना, मुस्तैद रहना यानी सतर्क रहना। तो सतर्कता, सतर्कता का मुस्तैदी होगा। ठीक है, सतर्क रहना का मतलब समझदार रहना नहीं, एकदम सावधान रहना, एकदम तैयार रहना। ठीक है, आ, कौन सा क्वेश्चन है? छब्बीस सत्ताईस, हम्म, सत्ताईस नंबर पे आइए। तो सतर्क का मतलब मुस्तैद से होता है, समझदारी से नहीं। सत्ताईस नंबर, सौमित्र कौन सा बनेगा? हाँ बहुत अच्छा, सौमित्र लक्ष्मण को कहा गया। ठीक है, आ जाइए अट्ठाईस नंबर पे। संक्षिप्त का अर्थ कौन सा है? संक्षिप्त व्याख्या, मुख्तसर, विराम या मुख्य, कौन सा लगाएँगे? तो यहाँ पे डी आ रहा है। संक्षिप्त का मतलब मुख्य नहीं होता, ठीक है, मुख्तसर होगा। संक्षिप्त का मतलब कि छोटे में कर देना, इसका मतलब मुख्य नहीं होता है, ठीक है, मुख्तसर होता है। चलिए उनतीस, सुधा का समानार्थी शब्द कौन सा है? सुधा, प्यासा, नीर, अमृत, तृष्णा। सुधा मीन्स, तो बहुत बढ़िया, सुधा मीन्स अमृत, सुधा मीन्स अमृत। चलिए व्याकरण का अंतिम प्रश्न आपके सामने तीस नंबर का, कौन सा शब्द सीता का एक पर्याय नहीं है? जानकी, भूमिजा, हेमा, वैदेही। ठीक है, तो यहाँ आंसर आ गया सी। हेमा जो है आप कह सकते हैं इसको सुंदर स्त्री कह सकते हैं इसको, ठीक है। बाकी को अगर हम देखें तो जानकी, भूमिजा, वैदेही ये सब सीता का ही नाम है। चलिए अब आ जाइए साहित्य के ऊपर। तो साहित्य का पहला प्रश्न, मित्र संवाद किसके बीच होने वाले पत्रों का संकलन है?
मित्र संवाद किसके बीच होने वाला पत, होने वाले पत्रों का संकलन है? मित्र संवाद ये पत्र है किसके बीच? तो यहाँ आंसर आ गया डी, बहुत अच्छा, डी रामविलास शर्मा केदारनाथ अग्रवाल के बीच। ठीक है, मित्र संवाद किसके बीच है? रामविलास शर्मा और केदारनाथ अग्रवाल के बीच जो संवाद हुआ है वही इसमें लिखा गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आ जाइए दो, अक्षर अक्षर यज्ञ, अक्षर अक्षर यज्ञ किसके पत्रों का संग्रह है? कौन सा लगाएंगे? अक्षर अक्षर यज्ञ किसके पत्रों का संग्रह है? तो यहाँ आंसर आ गया धर्मवीर भारती का। ठीक, बहुत बढ़िया, धर्मवीर भारती के पत्रों का संग्रह है। क्वेश्चन नंबर तीन, हिंदी का पहला रेडियो नाटक माना जाता है। हिंदी का पहला रेडियो नाटक माना जाता है सीमा रेखा, राधा कृष्ण, सेठ बाकेलाल, युगसंधि। कौन सा बनेगा? बहुत अच्छा, हिंदी का पहला रेडियो नाटक राधा कृष्ण को माना जाता है। जीआईसी प्रवक्ता भर्ती परीक्षा 2017 में पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, रेडियो नाटक के संदर्भ में कौन सा कथन असंगत है? चलिए यहाँ आंसर आ गया, सी भी आ रहा है, डी भी आ रहा है, सी भी, बहुत अच्छा। रेडियो नाटक में जो लिखा गया है कि पत्रों की संख्या जो है वो असीमित होगी, गलत है। ठीक है, पत, रेडियो नाटक में पात्रों की संख्या सीमित होती है, सीमित। ठीक है, ये याद रखिए, अधिक से अधिक पात्र ज़्यादा से ज़्यादा नहीं हो सकते, बड़ी कम होते हैं, बहुत कम पात्र होते हैं, यानी सीमित पात्र होते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, सीमित पात्र।
ब्रेख्त और एक उदास नगर, ब्रेख्त और एक उदास नगर शीर्षक अध्याय किस पुस्तक में है? किसमें लगाएँगे? तो यहाँ आंसर आ गया सी, चीड़ों पर चांदनी, चीड़ों पर चांदनी। क्वेश्चन नंबर छह पे आइए। क्वेश्चन नंबर छह, सरयू पार की यात्रा, सरयू पार की यात्रा, सरयू पार की यात्रा, बहुत बढ़िया, भारतेंदु, सरयू पार की यात्रा भारतेंदु। सात नंबर पे आइए। राहुल सांकृत्यायन कृत घुमक्कड़ शास्त्र किस विधा में लिखा गया है? राहुल सांकृत्यायन कृत घुमक्कड़ शास्त्र किस विधा में लिखा गया है? बहुत अच्छा, यात्रा वृत्तांत है। आठ नंबर पे आइए। हिंदी के किस रचनाकार ने व्यंग को विधा का दर्जा दिलवाया है? हिंदी के किस रचनाकार ने व्यंग को विधा का दर्जा दिलवाया है? कौन सा लगाएँगे? बहुत अच्छा, हरिशंकर परसाई। इन्हीं के व्यंगों से जो है एक विधा का नाम चल पड़ा हिंदी में, हिंदी व्यंग विधा। ठीक है, चलिए थोड़ा सा इसका विकल्प जो है मुझे लिखना पड़ेगा, इसको देख लीजिए। ठीक है, और विकल्प मैं रख देता हूँ, यहीं पे रख देता हूँ। ठीक है, विकल्प यहीं रख देता हूँ। ए बी बी इधर करना था, एक minute, B C and D. और विकल्प आपके सामने है दो कामा तीन, एक कामा दो, एक कामा चार और तीन कामा चार। कौन सा विकल्प लगाएँगे? चलिए, ये दिया है मेरी तिब्बत यात्रा की भाषा शैली की विशेषताएँ क्या है। मेरी तिब्बत यात्रा, ठीक है, की भाषा शैली की विशेषताएँ क्या है, तो यहाँ विकल्प दिया है। चलिए कौन सा विकल्प लगाएँगे?
नौवां क्वेश्चन है, कौन सा लगेगा? हाँ बहुत अच्छा, जिन्होंने कहा कि ए बिल्कुल सही जवाब, ए दो और तीन, ठीक है, दो और तीन, ठीक है। चलिए दस नंबर पे आइए। दस नंबर, यात्रा साहित्य से संबंधित राहुल सांकृत्यायन की पुस्तकें। यात्रा साहित्य से संबंधित राहुल सांकृत्यायन की पुस्तकें मेरी जीवन यात्रा, विस्मृत यात्री, मेरी लद्दाख यात्रा, तिब्बत से में सवा वर्ष। तो यहाँ आंसर आ गया सी, बहुत अच्छा, सी, ए और ये। यहाँ चलिए, यहाँ थोड़ा सा मैं क्वेश्चन को थोड़ा छोटा कर देता हूँ जिससे आपको दिखाई दे। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, कौन सा बनेगा? अरे यायावर रह, रहेगा याद में संकलित परशुराम से तुर्खम पाठ के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या क्या सही है? चलिए, एक टायर की राम कहानी, लेखक के चालक की कहानी, मिस्टर पीटर की कहानी, ब्रह्मपुत्र की कहानी। नहीं पता? चलिए इसमें आपको सी लगाना है, एक टायर की कहानी, एक टायर की राम कहानी और लेखक के चालक की कहानी। अरे यायावर रहेगा याद में संकलित जो परशुराम से तुर्खम पाठ है और उसमें जो है स्टोरी है एक टायर की राम कहानी और लेखक चालक के, लेखक चालक की कहानी, ठीक है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर हो गया बारह। बारह, खुली आंखें का, आंखों का सपना, खुली आंखों का सपना, खुली आंखों का सपना, बहुत अच्छा। यहाँ आंसर आ रहा है मरुधर मृदुल, ठीक। चलिए यहाँ थोड़ा सा मैं इसको करता हूँ छोटा।
हम्म अब क्वेश्चन नंबर ये है तेरह। अरे यायावर रहेगा याद में सम्मिलित है माझुली, धरती का धनी, बीसवीं सदी का बाणभट्ट, बहता पानी, निर्मला। नीचे दिए गए विकल्पों में से सही का, सही उत्तर का चयन करिए, कौन सा बनेगा? ठीक, यहाँ आंसर आ रहा है तेरह का डी, माझुली और बहता पानी निर्मला, यही सम्मिलित है इसमें। चौदह नंबर पे आइए, कोई बात नहीं, नया नया चीज़ें आती है तो सुनते सुनते वो भी पुराना हो जाएगा। चलिए, नेताजी कहिन के रचनाकार है। नेताजी कहिन, नेताजी कहीं, बहुत अच्छा, यहाँ आंसर आ गया सी, मनोहर श्याम जोशी। चलिए सोलह नंबर पे आइए, सॉरी सोलह नंबर है, पंद्रह नंबर, एक नंबर ज़्यादा हो गया था। मेरी तिब्बत यात्रा में फुन दो के ब्रह्मपुत्र की शाखा के तट के संबंध में वर्णित वृत्तांत में सम्मिलित नहीं है। यहाँ आदमियों के लिए लोहे के सांकल पर चमड़े से बांधी लकड़ियों का झूला है, हाँ इसमें इसका वर्णन मिलता है। यहाँ सामान के लिए लकड़ी की नाव का इंतजाम है। तो आपका आंसर क्या आया है? हाँ ठीक है, तो बिल्कुल ये नहीं है, इसको मैं रेड कर देता हूँ। चलिए अब इसके बाद यहाँ जानवरों के लिए तैर कर पार होना पड़ता है, यहाँ मंगोलिया और कनु, बिल्कुल ये सब सही है, बस बी वाला नहीं है आपका। चलिए आ जाइए सोलह नंबर पे। सोलह नंबर, नंगरचे गांव में भोटिया सरदार द्वारा घी मक्खन मिलाई चाय को उठाकर फेंकने का क्या कारण था? तो यहाँ आंसर बनेगा, हाँ बहुत अच्छा, सी, लेखक के चोंगे के नीचे के दामन का प्याले से छू जाना, उस पर गुस्सा आ गया फिर फेंक देता है। सत्रह नंबर पे आइए, राहुल सांकृत्यायन को तिब्बत यात्रा के दौरान तीर्थंकर महावीर की मूर्ति दिखाई दी थी, कहाँ दिखाई दी थी, यही पूछा है इसमें।
तो यहाँ आंसर आएगा हाँ ए, चिंदोड़ प्रसाद में स्थित जो देवालय है उसी में ये दिखाई दी थी, ठीक है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर एट्टीन। टार्च उठाकर देखा दीवार सिरहाने और दाहिने बगल दोनों ही लाल चलित बिंदुओं से सुशोभित हो रही है। मेरी तिब्बत यात्रा में लेखक ने लाल चलित बिंदु किसके लिए प्रयुक्त किया है? लाल चींटियाँ, चूहिया, तिलचट्टा या खटमल? किसके लिए? टार्च उठाकर देखा दीवार सिरहाने और दाहिनी बगल दोनों ही लाल चलित बिंदुओं से सुशोभित हो रहा है। दोनों ओर क्या है? लाल चलित बिंदु क्या चल रहे हैं? लाल चींटियां चल रही हैं, चूहियां चल रही हैं, तिलचट्टा या फिर खटमल। तो जिन्होंने कहा कि खटमल बहुत अच्छा है, शानदार जवाब है। खटमल चल रहे हैं सब, सोया है फिर रात को काट रहे थे सब, तो देखा क्वेश्चन नंबर उन्नीस, हाँ टार्च जलाकर देखा तो उसको लाल लाल दिखाई दिए, क्योंकि लाल ही तो होते हैं ना खटमल, खून पिए रहते हैं, सब लाल लाल होते हैं। लेखक और यात्रा साहित्य से संबंधित उनकी कृति का एक युग्म गलत है, वह है, एक युग्म गलत है, कौन सा गलत है? तो यहाँ आ गया सी। सी कहाँ है? धर्मवीर भारती किन्नर देश में, बिल्कुल। ये किसका है? कमेंट करेंगे। गलत बताया गया है, गलत। किन्नर देश में किसका है? बीस नंबर पे आ जाइए तब तक। चलिए, हाँ देखिए आंसर आ गया राहुल सांकृत्यायन, बहुत बढ़िया। बीस नंबर का बताइए। किन्नर देश में, अच्छा यहाँ आ भी गया क्या? आ भी गया प्रश्न, तो आ रहा है कि डी है, बहुत अच्छा, डी यात्रा वृत्तांत है राहुल सांकृत्यायन। चलिए इक्कीस नंबर आइए। हमारी जापान यात्रा किसके द्वारा रचित यात्रा वृत्तांत है? जापान की यात्रा कौन किया था? जापान यात्रा, तो यहाँ कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, बहुत बढ़िया। बाईस नंबर पे आ जाइए, बाईस नंबर।
एक बूंद सहसा उछली, बहुत अच्छा। अज्ञेय का बहुत बार पूछा है, बहुत बार पूछा है। तेईस नंबर पे आइए। आज फास्ट है, स्लो नहीं है, क्योंकि मैराथन जो क्लास हुई थी, मैराथन क्लास जो है बड़ा स्लो हो गया था। ठीक है, लंबी क्लास हो गई, क्योंकि क्वेश्चन हमारे पास ज़्यादा रहते हैं और मैं उसको कई भाग में कराना नहीं चाहता, क्योंकि वो जब आप सर्च करेंगे तो पढ़ने में फिर बाद में दिक्कतें होने लगती है। एक ही जगह सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे एक वीडियो में तो अच्छा रहेगा। थोड़ा शुरू से फास्ट करेंगे हो जाएगा। ठीक है, तेईस नंबर पे आइए, कौन सा लगाएंगे? सी, बहुत अच्छा। फास्ट है कि सही है? चलिए चौबीस नंबर, थोड़ा फास्ट रहेंगे तभी हम संडे को फास्ट कर पाएंगे ना। अब वही है, अब थोड़ा सा व्याख्या करने की कोशिश करेंगे तो बढ़ता है समय। ठीक है, तो आपको लगता है कि सर बहुत स्लो है, अब ना कुछ कहें उसमें, कुछ ना बोले फालतू चीज़ें तो आ, तेज हो जा रहा है। मैं सोच रहा हूँ एक साठ क्वेश्चन, साठ क्वेश्चन को अब एक घंटा से कमी में, एक घंटा में तो सौ क्वेश्चन होना चाहिए, इतना फास्ट। यह भी कोई देश है महाराज? चलिए तो यहाँ आंसर आ गया। हाँ ये बताइए, यह भी कोई देश है किसका है? नहीं, इसमें पूछा है विधा कौन सी है। हाँ तो विधा क्या लगाएं? ए ए, बहुत अच्छा है, यात्रा साहित्य। ठीक है, पच्चीस नंबर पे आइए। हाँ ठीक, अनिल यादव, भगवत शरण, इसमें क्या करना है? मिलान कराना है। भगवत शरण उपाध्याय हैं, देवेंद्र सत्यार्थी हैं, रामवृक्ष बेनीपुरी हैं, मोहन राकेश है। मिलान कराइए। नहीं, मिलान नहीं कराना है, सही युग में चुनना है, क्योंकि मिलान कराएंगे तो फिर विकल्प लगाना पड़ जाएगा और हो सकता है उसमें कोई विकल्प न मौजूद हो। ठीक है, तो कौन सा सही है, सही सुमेलित है? तो आंसर आ रहा है डी, डी। ठीक है, आखिरी चट्टान मोहन राकेश का है।
क्वेश्चन नंबर आ जाइए छब्बीस। दूर से दबी दबी सी सुनाई देने वाली गड़गड़ाहट पास जाने पर कर्ण भेदी घोंस में बदल गई। यहाँ का तांडव देखते ही बनता है, चट्टानों पर मानो हजारों मुसल बरस रहे हैं। उपयुक्त पंक्तियाँ किस कृति से ली गई है? तो यहाँ आंसर आ गया नर्मदा नदी। नर्मदा नदी की सुंदरता, सौंदर्य की नदी नर्मदा। चलिए 28 नंबर पे आ जाइए, सॉरी 27 नंबर पे आ जाइए। सौंदर्य की नदी नर्मदा यात्रा वृत्तांत का अंतिम पड़ाव है। अंतिम पड़ाव कहाँ है, कहाँ पर वो जाके समाप्त होती है? तो यहाँ आंसर आ रहा है ठीक, कोलियाद के भरूच में, ठीक है। चलिए 28 नंबर पे आइए। अच्छा 28 है, क्रम भूल गया क्या? चलिए कोई बात नहीं, क्रम को भूलने दीजिए, जो मैं लिख रहा हूँ आंसर करिए। यात्रा वृत्तांत के लेखक एवं यायावर के रूप में जिनकी प्रसिद्धि है वो जाने जाते हैं, सॉरी उनका नाम क्या है? यायावर के रूप में जाने जाते हैं, बहुत अच्छा, राहुल सांकृत्यायन। उनतीस नंबर पे आ जाइए। राहुल सांकृत्यायन द्वारा लिखित तिब्बत की सीमा पर किस विधा की रचना है, कौन सा लगाएंगे? तो यहाँ आंसर आ रहा है कि यात्रा वृत्त है। हाँ, यात्रा वृत्त के रूप में ही ये जाने जाते हैं। अच्छा, एक, एक नंबर भूल गया था, क्रम भूल गया था, ठीक है, क्रम मिस्टेक हो गया था, कहीं डबल हो गया होगा, क्योंकि तीस क्वेश्चन था, तीस क्वेश्चन समाप्त हो चुके हैं, ठीक है, और आते आते जो है उनतीस नंबर पे ही एंडिंग हो गई, ठीक है। तो तीस क्वेश्चन जो है हमारे क्या हो गए, साहित्य से समाप्त होते हैं, ठीक है। और तैयारी आप लोग करते रहिए, लगातार कंटिन्यू करिए, क्योंकि परीक्षा जो है फिक्स है, होना तय है। अब जब हो जाए, डेट जब घोषित हो जाए, आपको या तो जनवरी में आपको डेट मिल जाएगा, जनवरी में डेट आ जाएगा, अगर जनवरी में नहीं आया तो फरवरी में आ जाएगा, जनवरी के अंत तक आ जाएगा, नहीं आया तो फरवरी में फिक्स है कि डेट घोषित हो जाएगा, ठीक है, फरवरी में डेट मिल जाएगा आपको। तारीख कौन सी है, तारीख पे तारीख, तारीख आ जाएगी, ठीक है।
चलिए तो आज की क्लास हम लोग यहीं समाप्त करते हैं। समाप्त करते हैं। आप सभी लोगों को लाइव बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि।